आज ही से जीवन के हर बल का आनन उठा लो आज ही से मन की एक नई शांती पालो समय आ गया पदलने का समय आ गया कुछ करने का अब उठा लो आनन प्रते दिन के जीवन का आनन प्रते दिन के जीवन का में स्वागत है आजा पाये मुझे खोशी है इस हफ़ते कारक्र में हम बाते कर रहे हैं डर की आत्मा के बारे में बाइबल कहती कि प्रभू ने हमें डर के आत्मा नहीं वरन शक्ति प्रेम और शांत मन की आत्मा दी है डर कई तरीकों के होते हैं आज मैं ऐसे डर के बारे में कहूंगी जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा बहुत से लोग इससे पीडित हैं और ये है मैं प्रभू को ना पसंदू इस बात का डर प्रभू की इच्छा है कि हम उसके साथ आराम दायक हो श्रद्धा युक्त मगर आराम दायक और मेरी प्रातना के जबाप इस शिक्षन का आनद लेंगे तो पहले से भी अधिक प्रभू के साथ आराम में रह पाएंगे मैं अपने बारे में दोशकानोबहो लेकरी बड़ी हुई अधिकांशता लोग ऐसी है मेरे विचार से क्योंकि मैं इस शेत्र में चोट खाई है मैं लोगों की आखे खोलने की कोशिश करती हूँ मैं जहां भी जाती हूँ किसी तरह इस पर मैं शिक्षन न वश्य देती हूँ कभी कभी लगता है कि टीवी पर देखने वाले दर्शक कहीं उकता तो नहीं रहें क्योंकि वे इस शिक्षन को हर चार पार दिन में सुनते रहते हैं अभी तक किसी ने ऐसा कहा तो नहीं है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये लोगों के बीच बहुत ही बड़ी समस्या बन कर रह गया है हमें इसे सुनना चाहिए बार बार और बार और बार बार मुझे जहां होना चाहिए वाह नहीं हूँ लेकिन प्रभू का धन्यवाद जहां ती वाह नहीं हूँ मैं ठीक हूँ और बढ़ोतरी पर हूँ मैं अग्रसर हो रही हूँ आभी तक पहुची नहीं हूँ लेकिन प्रबू मुझसे खुश है मुझे में बहुत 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 बढ़ी समस्यती दोशा रोपण और गलती की मुझे हमीशा बुरा महसूस होता बहुत दिनों तक मैं इसे समझ नहीं पाई मुझे में दोशियोंने का नशा था इसका क्या अर्थ है अगर मुझे गलत महसूस नहीं होता तो सही नहीं लगता था आपने सुना मुझे गलत महसूस नहीं होता तो सही नहीं लगता था अपने बारे में अच्छा अनुभ हो मुझे ही मजाग सा लगता था यहां आज अनेक लोग ऐसे हैं जो ऐसी परस्थिती में हैं आप सारी जिंदगी बुरे अनुभ हो के साथ ही जी रहें और इसे हमेशा अपने ही साथ रखते हैं और यह भावना है कि सही मैसूस करना बड़ा पाप है हम किसी न किसी तरह यह सोच लेते कि अपने बारे में बुरे विचार धार्मिक है धार्म ऐसी बाते सिखा सकता है हम सोचते हैं कि हम बुरे कीडे हैं है न कीडे की भावना से बहार आईए आमिन कीडी सर्प के रिष्टेदार है और शैता अनेक सर्प है आमिन खैर मुझ में हमिशा दोश की भावना थी ये जैसे दोश का चक्र था क्योंकि मैं कुछ गलत करती फिर दोशी मैसूस करती और जब वो सुधरता नजर आता तो मैं दूसरी गलती कर बैठती और ये चक्र चलता ही रहता था मुझ में भी ये चक्र सक्री था मैं इसे समझ नहीं पाई थे मैं इसे जानबुझ कर कर नहीं रही थी मेरे दोश की भावना कितनी लंबी है ये मेरे पाप के स्तर पर निर्भर था मेरे साथ यहां कोई है देखिए और अगर ये छोटा पाप होता तो कुछी घंटों में दूर हो जाता थोड़े से बड़े पाप को कुछ दिन लगते हैं और फिर वो बड़े पाप अपने उन्हें दूर करने में दो या तीन हाफते लग जाते एक दिन मैं शॉपिंग करने गई अपनी कार पार्क की कार से बाहर निकल कर चलने लगी अपने इस भावना को अकसर हम लोगों में देखते हैं आप कैसी हैं बहन ओ अच्छी हूँ प्रभु की महिमाओ जहां भी जाती अपना बोज लिये जाती मेरा छोटा सा दोश का बोज सदा मेरे साथ रहता इससे मेरी कंदे थोड़ इससे जुग जाते इससे मेरा सर थोड़ा सा जुग जाता मैं अधिकार के साथ चलना और लोगों की आँखों में जाकना नहीं चाती थी जब ये मुझे से बाते करते जानते हैं कई लोगों की बातों में सपश्टता भी कम हो जाती है उनमें विद्रोहो नामक कोई चीज ही नहीं रहती है क्या आपने कभी किसी से हाथ मिलाया और लगा है कि आप मुरुतक से हाथ मिला रहे है ये ऐसा है कि और फिर कई आपका हाथ ही तोड़ देते हैं देखे हमें बीच का रास्ता अपनाना चाहिए जब आप किसी से गले लगने को कहते हैं और वे बहुत से लोग स्वयम के बारे में बुरी अनुभूती रखते है उन्हें नहीं लगता कि उन्हें गले लगने या फिर हाथ मिलाने या हसने या कुछ और करने का हक है उस दिन प्रभू ने मुझसे कहा जॉयस इस पाप से उपर आने कि तुम्हारी क्या योजना है जानते लेकिन उसे अपने जीवन में लागू नहीं करते अगर हम अपनी सलहा को अपना ले तो जीवन में आगे निकल जाएंगे बस वही करें जो आप दूसरों को करने के लिए कहते जवें समस्या में होते हैं देखी बेहन जॉयस मैंने पिछले हफ़ते गलत किया और वो गलत किया मैंने प्रभू से ख्षमा मांगी लेकिन मुझे बुरा लगता है मैं क्या कर सकता हूँ दोश की भावना के अंतरगत न रहें आप लहू से दोए गए हैं जो करना था आपने किया अब उसे जटका कर आगे बढ़ें लेकिन देखी जोईस इस पाप से कैसे छुटका रहा पाए मैं उस बलिदान को स्विकार करूँगी जिसी इश्यो ने मेरे लिए कलवरी पर मर कर दिया था प्रभू ने मेरा जीवन बदल देने वाली बात कही सच मुझ बदलाओ वाली उसने का अच्छा और तुम उसे कब स्विकार होगी तब मुझे एक प्रकाशन मिला और मैंने सूचा कि ओ शाय तीन दिनों में प्रभू ने मेरी आँखे खोलना शुरू कर दिया अगर मेरे बलिदान की कीमत तीन दिनो के बाद अच्छी है तो अभी क्यों नहीं तुम अपने दोश को मेरे बलिदान से क्यों जोड रही हो मुझे तुमारी मदद नहीं चाहिए या तो जो मैंने तुमारे लिए किया था वो परियाप्त था या नहीं था अगर परियाप्त नहीं था तो तुमारी समस्या गंभी प्रभू ने मुझसे कहा जोईस मेरी बात मानो मुझे तुम्हारी जरूरत है मैंने तुम्हें बुलाया है तुम्हें अभिशिक्त किया है मैंने तुम्हें सेवकाई में डाला है और सच में तुम्हें सवस्था में वास्तों में मेरे लिए सही नहीं हो हाला कि तुम्हें क्या आज हम प्रभू पर ये उपकार करें और अपने आप से बिलकुल ही लड़ना छोड़ दें क्योंकि वो भी स्वार्तता हो सकती क्योंकि ये अभी भी है मेरे बारे में क्या मेरे बारे में क्या मेरे बारे में क्या मुझ में खराबी है मुझे में वो खराबी है, मुझे कुछ भी सही नहीं होता, मैं नाकामियाब रही, उसमें नाकामियाब रही, मेरे बारे में क्या, मेरे बारे में क्या, मैं, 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 हलो, क्या आप लोग मेरी बात समझ रहे हैं, ये अभी भी स्वयम के बारे मे चाहे तुम्हें मेरे साथ घटी बुरी बातों के बारे में क्यों नहीं हो लेकिन मेरे बारे में ही है इश्यू ने कहा अपने बारे में भूल जाए अपनी बारे में ना सोचे अपनी बात दिमाग से निकाल दें बाचीत में स्वयम को नौलाएं अपना जीवन प्रभू को सम अगर स्वैम को नहीं चाहेंगे, तो मुझे भी नहीं चाहेंगे, मैं चाहती हूँ कि मुझे भी चाहें, इसलिए स्वैम को चाहना सिखाती हूँ, जिससे आपका विवाह हुआ उससे आपकी नहीं नीप सकती, अपने बच्चों से नहीं नीप सकती, अपने मित्रों से नहीं 628 उन्होंने उससे कहा परमीश्वर के कारी करने के लिए हम क्या करें प्रभू की इच्छा नुसार हमें क्या करना है ताकि कारी हो सके इश्व ने उन्हें उत्तर दिया परमीश्वर का कारिय है कि तुम उस पर जिससे उसने भेजा है विश्वास करू हाँ और उसके बाद क्या नहीं बस इतना ही प्रभू को क्या अपेक्षा है यही कि हम इश्व पर विश्वास करें जब मैं गलती करू तो प्रभू क्या अपेक्षा करता यही कि मैं इश्व में विश्वास करू यही कि मेरी पापो की उसने कीमत चुका जाही का उसका बहा या लहू परीयाक्त है। कहता है विश्वास बिना प्रभू को प्रसन करना अन होना है उसके लिए मुझे क्या करना होगा विश्वास करना होगा उसे खुश करने के लिए और क्या करना होगा मुझे विश्वास है कि दो क्यों चीजें हमें विश्वास होना चाहिए और हमें ऐसा रिदे होना चाहिए जो प्रभू को प्रसन करना चाहे आपके पास उसे प्रसन करने वाला रिदय है इसी वास्तविक्ता से वो प्रसन होता है आमेन दोबारा सुलिए आपके पास उसे प्रसन करने वाला रिदय है इसी वास्तविक्ता से वो प्रसन हो जाता है आज आप यहाँ आए हैं यह वास्तविक्ता यह दर्शाती कि आपके पास उसे खुश करने वाला रिदा है उसे खुश करना चाहते हैं इससे वो प्रसन्न हो जाता है आपने से कई लोग दूर दूर देशों से आए हैं अमरिका यूरोप से लोग यहां आए हैं लोगोंने छुटी ली हैं लोगोंने बेबी सिटर्स को पैसे दिये हवाई जाहज की टिक्ने खरी दी बहुत पैसा खर्च किया आपना समय दिया सिफ इसलिए नहीं कि टीवी वाली महिला से मिलें हाँ शायद आप देखना चाहते थी कि मैं कैसी दिखती हूँ अब आपने देख लिया वो सब हो गया अब बाकी का समय जो बचा है उसे आई हम इशू को समर्पित करेंगे क्या आप जानते की पर्खा जाना क्या होता है बाइबल के तें विश्वास द्वारा न की काम द्वारा पर्खे जाते है जानते पर्खा जाना क्या होता है इसका आर्थे प्रभू के सामने खड़ा होना जैसे की कभी पाप न किया हो हम ईशु के लहू द्वारा परखे जाते हैं प्रभू के समक्षे से खड़े हो जैसे की हम निश्पाप हो वो हमें धार्मिक की तरह देखता है ना की बुरा वरन धार्मिक शायद मैं कुछ धार्मिक लोगों को ठेस पहुचा रही हूँ अगर ऐसा हो तो मुझे खशमा करें मैं आपको ठेस नहीं पहुचाना चाहती नहीं किसी के सिध्धान्त का मजाग उड़ाना चाहती हूँ एक कलीसिय जिसकी मैं कई सालों तक हिस्सा थी मैं बेचारी परिशान पापी और ऐसा मैं कई सालों तक कहते रही जोर से आप कहते हैं मैं एक पापी हूँ क्योंकि हम पाप करते हैं मैं अपने आपको मुसीबत में डालानी चाहती हम पाप करते हैं लेकिन हम लोग पापी नहीं है हमने पाप किये हैं और प्रभू की महिमा के करीब है मैं जीवन में हर दिन पाप करती हूँ मेरे विचार से कोई इस पर केस चला सकता है कि तो आपको क्या पापी बनाता है मुझे विश्वास नहीं कि प्रभू चाहता है कि हम पर लेबल लगे आप कैसे अपने आप पर प्रभू की धार्मिक्ता और पापी दोनों का लेबल चिपका सकते हैं इसे करने कई की तरीका एगर आपका है अपने आप में मैं एक पापी हूँ लेकिन क्रीस्त में मैं प्रभ और नया स्वभाव या तो आप पुराने स्वभाओं में जीएंगे आपको आज निश्चे कर लेना है कि आप कैसे जीना चाहेंगे अभी समाप नहीं होना जाने और कितना समय बचा है लेकिन यह अभी और बहतर होगा आमिन पर खे जाना जैसे की कभी नवपाप किया हो तो होता क्या है ठीक है चलिए देखते हैं रोमियो छे कमर बंद कस के बांद लो मैंने इसी दो हफते पहले ही देखा था पिछले 28 वर्षों से बचन पढ़ रही हूँ इसे दो हफते पहले ही देखा ये कितना अच्छा है जब मैं साक्षे देती थी मैं बेचारी परेशान पापी हर बार जब कहती थो और बुरा महसूस करती थी फिर मैं और भी बेचारी और और भी परेशान और बतर पापी बन जाती हैं आमें और देखिए मैं किसी को ठेस नहीं पहुँचा रही हूँ अगर आप भी ऐसी कलीसिया में जाते जहरो जैसा कहते हैं तो मुझ पर नाराज मत हुई मैं बस लोगों की आँखे खोलने की कोशिश में हूँ की जब हम पाप करते हैं हम गलत काम करते हैं दिखिए लोगों ने मुझे दोश दिया कि मैं कहते हूँ मैं पाप रही तो ये मूर्खता है मैंने ऐसा कभी नहीं कहा मेरे बारे में अख़बारों में लिखा गया था कि किसी ने मुझे कहते सुना कि मुझे मैं पसंद हूँ, मायर स्वयम को चाहती है काश में लिखते मैंने कहा था कि मुझे स्वयम से घ्रिना है वो धार्मिक शैतान चाहते हैं कि आप स्वयम से घ्रिना करें, आमिन पता नहीं आप जानती आने लेकिन इश्व इसलिए नहीं मरा कि आप धर्म पाए वो मरा ताकि आपका उसके साथ व्यक्तिगत संबंद बन सके मुझे फर्क नहीं पड़ता है कि आपके इस धर्म के हैं मुझे अच्छा नहीं लगता जब कोई मेरे धर्म के बार में पूछता है मैं कहना चाहूंगी प्रभू का दनिवात किसी धर्म की मैं नहीं मैंने नया जन्म पाया है संत पवित्र आत्मा में बप्तिस्मा पाया है एक और बात होगी अगर आप किसे से कहें कि आप संत है प्रभू ने आपको संत कहा है जैसा प्रभू हमसे बात ये करता है वैसा अगर हम लोगों को बताने लगे तो पृत्वी पर बहुती बड़ा तूफान मच जाएगा एक भी व्यक्ति शायद ऐसा नहीं होगा जो आप से रिष्टा रखना चाहेगा क्योंकि लोग सोचते हैं कि आप पागल है और आपको बंद कमरे में रहना चाहिए सच पचकर जैसा प्रभू हमसे बात ये करता है वैसा अगर बताने लगे तो ऐसा ही होगा रोमियो छे उससे रिष्टा तोड लिया मैं इसे कहना चाहूंगी हमेशा के लिए क्योंकि वो जो मर गया तो पाप के लिए एक ही बार मर गया उसने पाप से रिष्टा तोड लिया परंतु जो जीवित है तो परमेश्वर के लिए जीवित है उसके साथ आटूट रिष्टे में प्रभू ने मुझे कुछ हफ्तों पहले बताया कि हमें पाप के साथ रिष्टा रखना बंद करना होगा सारे दिन भर पाप के साथ रिष्टा बनाये रखने में होता क्या है जब हम गल्ती करते हैं तो पाप करते हैं तो सारा दिन उसकी सहभागिता में बने रहते हैं देखिए जब पाप करके गल्ती करते हैं तो प्रबु से एक शमा मांगे इशु के लव से धोई जाने की बांग करे तब सारा दिन आप प्रभू के साथ साह भागीता में बने रहेंगे और अब मेरी बात पर ध्यान दे अगर प्रभू के साथ सारा दिन साह भागीता में रहूँगी तो दूसरे दिन पाप में गिरने की गलती नहीं करूंगी आज मंगलवार की सुबह 8 बजे पाप करू और पूरा दिन और बुधवार को भी उसी के साथ रहू तो फिर मैं बुधवार, गुरवार, शुकुरवार को भी उसे ही करूंगी यहां कौन इसे बहतर समझ रहा है, मैं इसका प्रचार करूंगी इससे समझ ले नहीं तो मुझे बार-बार समझाना पड़ेगा यह सही है ना कि जब आप कोई पाप करते तो उसके साथ सारा दिन बने रहते है एक दिन मैं अपनी प्रातना कुर्सी में प्रातना के लिए बैठी और अपनी समस्याओं के बारे में ही सोचने लगी इसके बारे में चिंता, उसके बारे में चिंता, इसके बारे में चिंता प्रभु ने का क्या यह प्रातना है क्या मेरे साथ सह भागिता निभा सकोगी जोईस या अपनी समस्याओं की साथ बनी रहोगी कुर्सी में बैठ कर अपनी समस्याओं के बारे में सोचते रहना प्रार्थना नहीं है और ना ही कुर्सी में बैठ कर प्रभू को अपनी समस्याओं बताना प्रार्थना है समस्यां उसे कहें लेकिन कहते ही ना रहें बाइबल कहती हमारे बताने से पहली वो हमारी जरूरते जानते हैं प्रभू किसा साथ भागिता में हम अक्सर चूक जाते उसे कहें कि वो कितना अद्बूत है और हमारे लिए कितने अच्छे काम किये हैं हर बात के लिए उसे धन्यवाद दें, हमें प्रभु से कहना जरूरी कि हमें कितनी आशायं हैं, उससे विश्वास के बारे में और अपिक्षाओं के बारे में बाते करें, मैं आपको दुबनी चुनौती देती कि प्रभु से अपनी अपिक्षाओं को बताएं, क्या आप जानते हैं आपने जितने की अपेक्षाकीति उतना ही आपको मिलता है जो कुछ भी नहीं आपने प्रत्याशाओं की मनुदशा नहीं आपको बस प्रत्याशाओं की शैतान आगे क्या करने वाला है प्रत्याशाओं के साथ जीना क्या है क्या होता है जब आपने किसी को डिनर पर बुलाया और साथ बजी आने को कहा छे पचास को सब कुछ तैयार है कैंडल्स जल रहे हैं खिड़की से आप देख रहे हैं उनका आपको इंतजार है किसी भी मिनिट उनकी कार आपके घर के अंदर आ सकती है इसी को कहते हैं आशाएं प्रभू की प्रतिग्याओं पर विश्वास कीजिए हर दिन इसी सोच के साथ उठे कि आज अवश्य कुछ बहतर ही होगा भी जो परमीश्यों की बाट जोते प्रतिग्षा करना आशा रखना और प्रभू को अपने जीवन में पाने का इंतजार करना इसका यही अर्थ है आप आशा साइद बाट जोते हैं वास्तों में एक मनो दशा रखते हैं मुझे प्रतिती नहीं की प्रभू कितना भला है मुझे उससे कुछ अपेक्षाए है उसकी आशीश मुझे चाहिए उसकी अभिशेक की मुझे आशाए है आशा करते हूं की प्रबू द्वार खोलेगा देखिए लोग आशा के साथ नहीं जी सकते अगर उनमें जो दो शेय सदा उसी के साथ बने रहे हां हम गलतिया करते हैं अपने पापों को माने और उस पर विजय पाएं प्रबू के सहभागिता में रहे क्योंकि अगर वो मदद नहीं करेगा तो आप दुबारा वही करेंगे और अगर दुबारा करेंगे तो सिर्फ वही आपको बचा सकता है अंध में मैंने प्रबू से कहा मैं नहीं प्रणाली बनाओंगी अगर प्रबू तो इसके बारे में कुछ नहीं करेगा तो मैं करूंगी लेकिन हम कहते हैं ओ प्रबू अगर आप मुझे ख्शमा कर दे प् प्रबू अगर मेरी मदद करेंगी तो दुबारा नहीं करूंगी प्रबू फिर आप उठकर उसे पिर से दुबारा और दुबारा करते हैं फिर आपको अपने आपसे और नफरत और नफरत होती है इसलिए नहीं पदती अपनाएने जीने का तरीका प्रबू अगर आप मेरे बारे में कुछ ने करेंगी तो मैं इसे निश्चित दुबारा करूंगा मैं वादा करता हूँ प्रबू कि मैं इसे खुद नहीं कर सकता अगर तू मुझे नहीं बदलेगा तो हो गया मैं स्वर्ग का रास्ता अपनाओंगा प्रबू अगर मुझे में बदलाओ चाहता है जब मैं महिमा में नजर आओ तो तुझे आवश्य कुछ करना होगा नहीं तो जब मैं वहाँ पहुचूँगा तो तुझे मेरे लिए अलग समय रखना होगा क्योंकि अभी भी मैं बखेडे में रहूंगा बाइबल कहती है हम सब पलग जपकते ही बदल दिये जाएंगे वो हमें महिमा से महिमा तक बदलता है आपके लिए एक खबर है यहां खड़ी होकर बोलती समय मैं और भी बहतर हो जाती हूँ और आप सुनने पर और भी बहतर हो जाते हैं क्या आप जानते अगर इस पर विश्वास करेंगे तो वश्य जीवन में आगे बढ़ेंगे कॉंफरेंस में जाकर मुझे कुछ फाइदा ने हूँ कोई लाब नहीं हुआ मैं नहीं बदलने वाला मैं हमेशे वही पुराना मैं रहूंगा बचान मूर्क मूर्क मैं मूर्क हो मूर्क हो अपने बारे में कभी ऐसा ना कहें अगर आप गल्ती करते हो नाराज होते हैं तो कहें प्रभुख शमा करें लेकिन आपसे एक बात कहूं इस हफ्ते मुझे में बहुत से वचन समाय हैं वचन मुझे में कारे कर रहे हैं और मैं बदला हो देखूंगा महिमा के ख्षेत्र में आने की मेरी प्रत्याशा होगी मैं आपको फिर से याद देलाना चाहतियों की प्रबू आपसे प्रेम करता है आप में से कुछ लोगों के लिए ये बहुत साधारन लगेगा परन्तों मैं उस त्रीकों कभी भूल नहीं सकती जिसने कहा कि एक दिन जब मैं टीवी पर आपका कारिक्रम देख रही थी आपने स्क्रीन के और अपने उंगली दिखा कर कहा प्रबू आपसे प्रेम करता है वो ख्षन मेरी जीवन बदल देने वाल अक्षन था हम सोचने की सभी इस सत्य को सुन चुके हैं कि प्रबू उनसे प्रेम करता है पर सभी ने नहीं सुना है यदि आप इसे जानते हैं तो मैं आपको प्रोचाहित करती हूँ कि उसे और गहराई से जान ले और इदि आप नहीं जानते हैं, आपकी जीवन में ये प्रकाशन प्राप्त नहीं हुआ है, तो मैं चाहती हूँ कि आप मेरी बातों को दिहान से सुने, इशू आप से प्रेम करता है, हाँ वो हर एक से प्रेम करता है, परंतु मैं चाहती हूँ कि आप इसे व्यक्ति गतौर पर अनुभाव करें प्रभू आशीशते हैं।